12 बजे रात में, कभी 2 बजे रात में हाफ़ चड्डी में घर में मेरे घुस जाते थे और मेरे बदन को टच करके मेरे कपड़े हटाते थे। तो उस
आपके ससुर आपके रूम में घुसते थे।
हाँ, मेरे ससुर मेरे साथ ऐसे हरकत करते थे।
अच्छा।
चप्पल निकाल के मारेंगे।
किसको चप्पल निकाल के मारेंगे?
प्रशासन को मारेंगे।
प्रशासन को चप्पल मारिएगा, आपको जेल भेज देगा।
बिल्कुल। कैसे भेज देगा? मेरे तो किस लिए बैठा हुआ है? दाल-चावल तोड़ने के लिए बैठा है। दाल-चावल तोड़ने के लिए हम लोग भी बैठे, पब्लिक बैठा है, तो प्रशासन किस लिए बैठा हुआ है? हमारा यही कहना है। हम 10 साल
अच्छा।
असल इनके ससुर की गलती नहीं है।
हाँ।
गलती है कि वो सोचे होंगे कि बेटा हाथ धो बेटा लेके आया है इसको प्यार मोहब्बत में तो लाओ हम भी साले को हाथ धो लेते हैं।
हाथ साफ़ कर लेते हैं।
हाथ साफ़ कर लेते हैं, वो ट्राई किया होगा।
अच्छा।
हाँ, वो सोचा होगा कि बेटा लाया है किस पर किस टाइप की है देखते हैं, कहीं हमारे भी हाथ में आ जाए।
मतलब बेटा से प्यार कर लेगी तो हमसे भी कर लेगी। नमस्कार दोस्तों, अभी हमारे साथ जो महिला आपको दिख रही हैं, इनकी खबर आप सुनिएगा और देखिएगा तो आपके पैरों तले जमी खिसक जाएगी। दस साल शादी को हो चुका है और जिस पति जिस ससुर को पिता समान हमारे समाज में आदर दिया जाता है, पिता माना जाता है, वही ससुर इनके साथ गलत संबंध बनाते रहे और बाकी क्या कुछ हुआ हम आपको इन्हीं से बता सुनाते हैं। कहाँ की रहने वाली हैं आप?
मैं छपरा की रहने वाली हूँ।
कितने दिन पहले शादी हुआ था?
10 साल पहले 2013 में शादी की थी कोर्ट में।
हुआ क्या है आपके साथ?
मेरे साथ ये हुए यह हुआ है कि मैं और मैं love marriage शादी की हूँ और हम लोग अ, अंतर-जातीय हैं और मेरा जाति साहनी है, उनका टाइटल यादव है।
खड़ा हो जाइए।
स
आप एक यादव से शादी की हैं और खुद एक मलाह जाति के हैं।
हाँ, हाँ।
अच्छा। फिर?
तो शादी के 1 महीने बाद से ही मेरे पति वो घर पे ले गए और मेरे फैमिली के लोग कोई नहीं थे और उनके फैमिली के लोग हर कोई थे। उनके मम्मी-पापा पूरा सदस्य मिलकर जाकर कोर्ट मैरिज शादी करवा के घर पे ले गए।
हम्म।
उसके बाद 1 महीने मुझे रखे और उसके बाद मेरे जो पति हैं, मेरे साथ बहुत मार-पीट करने लगे और ऐसा मार-पीट करने लगे और
अच्छा। love marriage होते हुए भी आपके पति ही आपको मार रहे थे।
हाँ, हाँ, मेरा पति
अच्छा, मिले कैसे थे आप लोग? आपके पति के साथ कैसे मिली थी आप?
मेरे गाँव में ही उनका बुआ का घर है।
अच्छा।
वो अक्सर आया-जाया करते थे। उसके बाद उस समय छोटा फ़ोन था, फ़ोन से सिर्फ़ 2 महीने बात किए थे, उसके बाद अपने मन से शादी कर लिए थे।
दस साल पहले आप लोग छोटा फोन से बात करते करते इतना प्यार बढ़ गया कि आप लोग शादी कर रही हैं और शादी करने के बाद आपके पति ही आप पर जुल्म करने लगे।
हाँ।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
उसके 1 महीने मार-पीट तो बहुत करके और बाहर चले गए। उसके बाद जो उनके पिताजी हैं, जिनके नाम सोगारथ राय हैं, वो 2-3 महीने बाद देखते-देखते उनके घर झोपड़ी का है और उसमें आप समझ सकते हैं कि घर में दरवाजे नाम की चीज़ नहीं कि हम दरवाज़ा नहीं लगा के सो सकते हैं।
अच्छा। हाँ।
तो 12 बजे रात में, कभी 2 बजे रात में हाफ़ चड्डी में घर में मेरे घुस जाते थे और मेरे बदन को टच करके मेरे कपड़े हटाते थे।
तो उस
आपके ससुर आपके रूम में घुसते थे?
हाँ, मेरे ससुर मेरे साथ ऐसे हरकत करते थे और मैं जब हल्ला-चिल्ला करती थी तो मेरे सास ये बोलती थी कि तुम गलत हो, अरे किसी काम से गया होगा घर में, कोई सामान के लाने के लिए गया होगा, तुम उस पे इल्ज़ाम लगा रही हो।
अच्छा। अच्छा।
और ये बताइए उनकी गाँव समाज है तो उन्हीं का सुनेगा, मेरा तो कोई सुनेगा नहीं।
कहीं आप love marriage की हैं इसके वजह से भी वो लोग आपको गलत समझ रहे थे?
हाँ, ये बात सच है और उनके बेटा जो मेरे साथ मार-पीट करने लगा तो ससुर का और ज़्यादा मतलब ये हो गया कि मेरा बेटा तो ऐसे कर ही रहा है, मेरा
ससुर आपको संबंध बनाने के लिए मजबूर कर रहे थे।
हाँ, लेकिन हालाँकि मैंने कोई कोशिश मतलब ये नहीं की है, बहुत लड़ाई-झगड़ा किए हैं।
तमाम कोशिशों के बाद आप उनको संबंध नहीं बनाने दी?
नहीं, नहीं।
अच्छा।
और मना जब भी किए हैं तो उन्होंने क्या किया मेरे साथ जब हम झगड़ा-झंझट का गाली-गलौज करने लगे, बहुत गाली-गलौज, तो मेरे जो ससुर हैं दरवाजे पे मेरे बाल पकड़ के मारना, कभी वो ऐसे मार दिए थे, एक बार तो इतना मारे थे कि मुझे अस्पताल भर्ती कर दिए थे।
अच्छा ससुर।
हाँ, मेरे ससुर और उसके बाद लोगों से हल्ला कर दिए कि अरे इसका तो काम ही है रोज़-रोज़ का झगड़ा-लड़ाई करना, लेकिन हाला अपना इज़्ज़त कोई बत बताना नहीं चाहता है। लेकिन मैं हर बार यही कहते आ गई हूँ कि मेरा जो ससुर है मेरे साथ गलत निगाह रखते थे, जो मेरा सास होते हुए भी उनके बच्चे 2 लड़की हो
और ससुर आपको गलत निगाह से देखते थे, आपके साथ गलत हरकत करते थे और आपकी सासू माँ भी उस उन्हीं का सपोर्ट करती थी गलत हरकतों में।
हाँ, क्योंकि उनका पति था, इसलिए सपोर्ट करती थी और उनका समाज भी ये कहता था कि अरे ऐसा सुगारत रहा नहीं है, तुम गलत हो, तुम तो खुद शादी करके भाग के आई हो, तो तुम झूठो दूसरा को क्यों इल्ज़ाम लगाओगी?
अच्छा। अच्छा।
इसलिए हमें दब जाते थे।
अभी आप अपने पति के साथ रहती हैं?
नहीं, अभी 2 साल से हम अपने पति के साथ नहीं रहते हैं।
अच्छा, क्या वजह था कि आप love marriage किए और आप ही के पति आपको छोड़ दिए, आपके ससुर भी आपके साथ संबंध बनाना चाह रहे थे लेकिन आपने नहीं बना दिया, वजह क्या था?
वजह ये था कि देखिए उस समय जब हम शादी किए थे अपने हस्बैंड से तो मेरा 14-15 का उम्र था और ना सो सोचने
14-15 साल में शादी हो गया।
हाँ, सोचने-समझने का मेरा पास टाइम ही नहीं मिला और हमें ब्लैकमेल मेरा हस्बैंड शादी से पहले किया था मेरे साथ और ये बोला था कि अगर तुम शादी नहीं करोगी, तो हम ज़हर खा के तुम्हारे घर पे ही जान दे देंगे।
अच्छा। अच्छा।
तो मुझे इस बात से बहुत डर लगा, उस समय हम 9th में पढ़ाई करते थे, तो मुझे इस बात से डर लगा और मैंने घर को घरवालों को नहीं बताया मम्मी-पापा को और उनके साथ उनकी जान बचाने के लिए घर से भाग कर शादी कर ली। और आज ये देखिए जिसका हम जान दे के आज मेरा ही जान लेने के लिए दर-बदर भट खोज रहे हैं।
अब सोनिया मैम, हम, अभी हम लोग महिला विकास मंच में हैं और फाहिमा मैम हमारे साथ हैं। तमाम केसेज आपके पास आते हैं मैम, काफी केसेज देखी होंगी जिसमें बॉय प्रेमी प्रेमिका को परेशान करता है, शादी हो जाता है तो भी परेशान होते हैं, कोई पति पत्नी को परेशान करता है। ऐसा केस कभी देखती हैं कि ससुर बहू के साथ संबंध बनाना चाह रहा हो?
नहीं, ऐसा तो बहुत कम होता है।
कम होता है। ससुर को तो पिता समान माना जाता है हमारे समाज में।
अरे तो अपने पिता को छोड़ के दूसरे के पिता के अपना पिता बनाना पड़ता है, ससुर को पिता बनाना पड़ता है क्योंकि अपना वो तो जो जन जन्म देने वाला पिते हो पिता होते हैं वो धर्म के होते हैं और ओरिजिनल पिता जो है ससुर होते हैं कि जहाँ ज़िंदगी कटती है।
अच्छा। बिल्कुल।
ये तो बहुत शर्म की बात है। मतलब हम तो सोच रहे हैं कि इस तरह का अगर अब समाज कहाँ जा रहा है? समाज
ऐसे राक्षस प्रवृत्ति के ससुर को क्या बोलेंगी जो अपने बहू पर ही गलत निगाह रखते हैं?
असल इनके ससुर की गलती नहीं है।
हाँ।
गलती है कि वो सोचे होंगे कि बेटा हाथ धो बेटा लेके आया है इसको प्यार मोहब्बत में तो लाओ हम भी साले को हाथ धो लेते हैं।
हाथ साफ कर लेते हैं।
हाथ साफ़ कर लेते हैं, वो ट्राई किया होगा।
अच्छा,
हाँ, वो सोचा होगा कि बेटा लाया है किस पर किस टाइप की है देखते हैं, कहीं हमारे भी हाथ में आ जाए।
मतलब बेटा से प्यार कर लेगी तो हमसे भी कर लेगी।
हो सकता है।
अच्छा,
हाँ, ऐसा इसको हमको ऐसा लगता है कि वो ससुर बाकी ससुर अब क्या बताया जाए, शर्म
क्या बोलेंगी उस तरह के ससुर को, राक्षस की प्रवृत्ति के हैं ये लोग, ये
उसको तो ऐसे-ऐसे ससुर को तो हमारे हिसाब से जेल होना चाहिए।
जेल होना चाहिए।
एकदम होना चाहिए, काहे नहीं होगा?
अच्छा, इस महिला के लिए खड़ी रहेंगी आप, जेल भेज देंगी ससुर को?
एकदम खड़े रहेंगे हाँ, एकदम भेज देंगे अगर सही होगा, अगर इसका जाँच हो रहा है इस पे।
अच्छा, महिला विकास मंच जांच कर रही है।
हाँ, जाएँगे इसके ससुराल, पता करेंगे अगर सब फीडबैक आया, अगर उसका अ, देखिए जो गलत करने वाले इंसान होते हैं ना, तो कहीं न कहीं से वो अपना गुनाह का वो छोड़ देते हैं, कुलू छोड़ देते हैं।
अच्छा, हाँ, छोड़, क्लू छोड़ देते हैं। हाँ,
तो हम लोग महिला विकास मंच से कुलू पकड़ लेंगे और लगेगा कि इसका ससुर गलत है तो फिर इसका ये तो उम, जेल तो होना ही है उसको।
हाँ, ससुर को जेल होगा।
होगा।
अच्छा, प्रशासन में आप नहीं की एफआईआर वगैरह नहीं की ससुर पर?
देखिए, प्रशासन नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं। मेरे मैंने मानने से ये कहा जाए कि प्रशासन नाम की चीज़ नहीं है, क्योंकि जितने बार आज से 10 साल ज जब से हम शादी किए हैं, तब से मेरे साथ अत्याचार होता था और उतने बार मैं मेरे बगल में ही 1 किलोमीटर थाना है, जिसके नाम है सरैया थाना।
अच्छा,
वहाँ पे ना जाने हम कितने बार जा चुके हैं, लेकिन एक बार भी मेरा आवेदन को नहीं लिया गया है और बच एफआरआई जैसे कि हम बहुत कोशिश किए, डीएसपी को पहुँचे, विधायक पहुँचे, कहाँ-कहाँ
एफआईआर तक नहीं लिया गया।
क्यों नहीं लिया गया?
पता नहीं अब उन लोग क्या करते हैं द वजह ये कहते हैं कि तुम जाओ, तुम तो खुद गलत हो, love marriage शादी की हो, हमसे पूछ के शादी की हो।
क्या वजह है?
मेरे जो बड़े बाबू हैं।
सुनिए, जिस तरह से nitish kumar जी कहते हैं कि आप अंतर्जातीय विवाह करते हैं तो हम आपको प्रोत्साहन राशि भी देंगे और बहुत सपोर्ट भी करेंगे, लेकिन जब उसी शादी में जब कोई कठिनाई आ जाता है, दिक्कत आता है, तो प्रशासन सपोर्ट तक नहीं कर रहा है, एफआईआर तक नहीं लिख रहा है। ये हमारे बिहार प्रशासन की हालत है। क्या बोलेंगे ऐसे प्रशासन के रवैये पर?
अब तो ये ये महिला गरीब है, इसका ये love marriage शादी की, तो प्रशासन सोच रहा है कि इससे तो कुछ दान दक्षिणा मिलेगा ना, गांधी जी मिलेंगे नहीं, तो इसका केस लेने से कोई फ़ायदा है नहीं, इसीलिए प्रशासन जो है इस पे ध्यान नहीं दे रहा है।
हाँ, हाँ,
आजकल तो टोटल सारा का सारा प्रशासन आपको आ गया है शराबबंदी में, शरा शराब पकड़ाने में, शराब खोजने में, शराब में तो भाई बहुत कमाई है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। शराब खोजने में। बिल्कुल, बिल्कुल।
और रही बात नीतीश बाबू की, तो नीतीश बाबू तो अब हम हमारे हिसाब से तो क्या बताया जाए, मतलब 90% केस में यही आ रहा है कि पुलिस नहीं सुनता है।
अच्छा, प्रशासन फेल्यूर हो जा रही है।
हाँ, तो महिला विकास मंच वहाँ चढ़ती प्रशासन पे, तो प्रशासन लगता है कि अब उनकी नौकरी जाए।
महिला विकास मंच इनको इंसाफ दिला देगी, दिला देगी।
जी। हाँ, केस
अच्छा, आप चाहती हैं कि आप अपने पति के साथ रहें?
उनके साथ कैसे रह सकते हैं? आप जो हमें लोहे
आप तलाक लेना चाहती हैं, अलग रहना चाहती हैं, क्या करना चाहती हैं, कैसा न्याय चाहती हैं आप?
मैं तलाक नहीं लेना चाहती हूँ, मेरे पास 3 बच्चे हैं, मैं तलाक लेकर क्या करूँगी?
अच्छा,
3 बच्चे हैं, उनकी देखभाल की जाए और मेरा अगर मैं तो अकेले रहूँगी और मुझे अगर ना रखे या ना रखे मैं तो किसी भी हा
आपके बच्चों को पढ़ाने लिखाने तक का खर्चा उठाया जाए।
हाँ, मेरे दो 2 लड़की और 1 लड़का है।
बिल्कुल, यही इंसाफ होगा इनके साथ,
यही इंसाफ होगा जो ये चाहेगी होगा, बाकी बहुत शर्म की बात है।
वो इंसाफ। ससुर वाला कांड बहुत शर्म की बात,
ससुर वाली और बिहार में प्रशासन की बहुत बहुत मतलब क्या इसको गाली भी देता है, गाली भी देता है।
प्रशासन गाली गलौज भी करते हैं।
और मैं जाती हूँ तो देखिए वहाँ महिला तो छोड़िए वहाँ के ज आप एकदम मतलब चप्पल निकाल के मारेंगे।
तो तुम सामने बोलोगी प्रशासन के सामने बोलोगी?
किसको चप्पल निकाल के मारेंगे?
प्रशासन को मारेंगे।
प्रशासन को चप्पल मारिएगा, आपको जेल भेज देगा।
बिल्कुल। कैसे भेज देगा? मेरे तो किस लिए बैठा हुआ है? दाल-चावल तोड़ने के लिए बैठा है। दाल-चावल तोड़ने के लिए हम लोग भी बैठे, पब्लिक बैठा है, तो प्रशासन किस लिए बैठा हुआ है? हमारा यही कहना है। हम 10 साल से आज मेरा घर
अच्छा,
असल ये महिला परेशान हो गई।
उजड़ा है।
हमारे nitish kumar जी सुशासन की बात करते हैं और आप प्रशासन को चप्पल मारने की बात कर रही हैं।
बिल्कुल, क्योंकि नीतीश जी को क्या है, नीतीश जी तो घर में बैठे हुए ऑर्डर मार दे रहे हैं। अरे कभी आकर तो देखिए कि क्या हो रहा है, उनके पीठ पीछे क्या कर रहा है लोग। रिश्वत लेके मेरे आज जगह ज़मीन जो बिचवा दी है, प्रशासन बेचवाए हैं, को ना जेल हुआ, ना कोर्ट कचहरी हुआ, तो फिर प्रशासन किस तरीके से 20,000 के आज मैं रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं, मेरा हस्बैंड फ़ोन करके 10 दिन पहले बोला है कि बड़ा बाबू ने 10,000 रुपए की माँग की है, फिर हम थाना में कॉल किए हैं तो बोलता है तुम नंबर मिल गया तो तुम बार-बार फ़ोन करोगी और भगा दिया जाता है।
हाँ। अच्छा, इस तरह से प्रशासन का रवैया है आपके साथ।
हाँ, उसके बाद वहाँ के महिला जो गुड़िया मैडम है, मेरा जो एक बार एफआरआई हुआ है, उसको आज तलक भी एक बार देखभाल नहीं किया गया है। अ, गुड़िया मैडम बोलते हैं अगर मेरे सामने अगर आ जाए तो आज मुझे क्या जो नहीं करना चाहिए मैं उनके साथ कर दूँगी।
क्या करेंगे उनके साथ?
क्या नहीं करूँगी क्योंकि मुझे गलत तो साबित किए हो।
सामने में बोलोगी गुड़िया मैडम को, महिला विकास मंच जाएगा तो बोलोगी?
ज़रूर हाँ। सबके सामने पूरे जन पूरा मतलब दे क्या बोलूँ दुनिया के सामने बोलूँगी।
तो महिला विकास मंच लेके जाएगी गुड़िया मैडम के पास साथ आ, गुड़िया मैडम के सामने आ देखते हैं कि तुम क्या बोलती हो।
जी। हाँ, ठीक है, ठीक।
चलिए, महिला विकास मंच इनको इंसाफ दिलाएगी, मैम का यही कहना है। बाकी आप देख रहे हैं इनके साथ किस तरह का व्यवहार किया गया है। समाज में एक ससुर को बाप का दर्जा दिया जाता है। जब कोई लड़की अपना मायके छोड़कर ससुराल जाती है तो वो वही ससुर के भरोसे कि बाप हमारा एक बाप छूटा तो दूसरा बाप हमको जीवन भर बाप का जो कमी है वो नहीं खलने देगा। लेकिन इस तरह की खबर तमाम आए दिन हो रही है महिला उत्पीड़न में और महिला विकास मंच के पास ऐसे कमा-, तमाम केसेज हैं। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस वीडियो के बारे में, प्रशासन के बारे में, इनके ससुर के बारे में, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दर्ज कीजिएगा। आप देख रहे थे KABIL News। जय हिंद।